हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम अगें टू लांडवर दितीमन, तो आज संडे मोटीवेशनल स्पीच में हम बात करेंगे लोगों की सफलता का राज, कैसे सफल हो, किस तरीके से कारे करें की सफलता हाथ लगे, इस दुनिया में ऐसा कोई मुकाम्या मंजिल ऐसी नहीं है जो इ क्या आप जानते हैं कि इन सभी लोगों की सफलता का क्या राज है, ये सभी अलग अलग जगयों से आखर, अलग अलग शेत्रों में सफलता के जो नए इन्होंने सीर्स स्थापित किये हैं, ये वही लोग हैं, लेकिन इन सभी की सफलता के बीचे क्या राज है, क्या कारण ह और वो ये है कि इन सभी वेक्टियों ने कभी ये नहीं सोचा कि मैं ये काम नहीं कर सकता बलकि इन्होंने अपने मन में ये सोच लिया कि इसे सिर्फ मैं ही कर सकता हूँ और मेरा इस दुनिया में जन में ही इस काम करने के लिए हुआ है इनकी इसी विश्वास में इन्हें दुनिया के सबसे सफल विक्टियों में सेख बना दिया इन्होंने इसी सोच और तागत के दम पर पूरी दुनिया में एक बार फिर से इस सच को साबित कर दिया कि इनसान जो भी चाहे कर सकता है बस जरूरत है एक द्रण सोच की और कभी न तूटने वाले होसले की तो स्टुडेंट्स अगर आपने भी कुछ मुकाम या लक्ष अपनी जिन्दगी के लिए बनाया है तो बिना कुछ सोचे समझे बिना किसी की सुने उस लक्ष को उस मुकाम को हासिल करने के लिए पूरी सिद्दत से जुट जाएए अपने मन में ये निष्चे कर लीजिए कि जब तक मैं इस लक्षे को हासिल नहीं कर लेता, तब तक मैं किसी के रोखने से भी नहीं रोखने वाला तो इसी तरीखे से कुछ भी मुकाम हासिल करने के लिए आपको सिर्फ दो चीज़ें चाहिए पहला द्रण निश्च है और दूसरा कभी न टूटने वाला होसला फिर भी संगर्च के रास्ते में जब आपका होसला टूटने लगे तो उस समय किसी ऐसे की जुरत होती है जो कि आपको एक बार फिर से उठकर खड़े होने के लिए आपको मोटिवेट करें इसलिए आज मैं यहां आपको सफल और महान जो भी लोग थे इनके द्वारा जो भी सफलताएं इन्होंने प्राप्त की इनके नामों से इनके कार्यों से आपको अफगत कराकर और मैं आपको आगे के लिए प्रेरित कर रही हूं कि देखिए उठ जाएए अपने लक्ष को हासिल करने के अपने लक्ष को उचा रखो तब तक मत रखो जब तक कि आप इसे हांसिल नहीं कर लेते जरूरी नहीं है आप हर फिल्ड में अच्छे हो लेकिन कोई तो फिल्ड ऐसी होगी जिसमें आप सब के बाप हो जिनमें अकेले चलने का होसला होता है उनके पीछे एक दिन काफिला होता है एक दिन भीड होती है जिन्दिगी में किसी से अपनी तुलना मत करो जैसे चांद और सूरज की तुलना किसी से नहीं की जा सकती क्योंकि ये अपने समय पर ही जमकते हैं अब मुझे अलारम की जुरत नहीं पड़ती क्योंकि हर सवेरे मेरा नया पैशन ही मुझे बैठ सके और आप इतने बड़े बनिये कि आप जब उठें तो कोई बैठा ना रह सके ठीके इस तरीके से आप अपने लक्ष की ओर बढ़ेंगे आपको सफलता हासिल होगी थेंक यू